Hello guys welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं इंस्टॉल करने वाला noise colour fit pulse two smart watch के ऊपर Screen Guard, जो कि इसके डिस्प्ले पे हम Screen Guard को इंस्टॉल करेंगे तो कंप्लीट ट्यूटोरियल मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे कि कोई भी आप Smartwatch परचेस करते हो तो इसका डिस्प्ले बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो डिस्प्ले को प्रोटेक्ट करने के लिए अच्छा से एक Screen Guard इंस्टॉल करना बहुत ही जरूरी है। इन फ्यूचर आप इसे रीसेल भी करो या फिर ना कुछ भी करो, किसी को भी दो, तो इसका Screen Guard के कारण इसके ऊपर जो कि ज़्यादा स्क्रैच वगैरह नहीं पड़ते और अच्छा खासा आपको अमाउंट रिटर्न में मिल जाता है। तो जो कि स्क्रैच को ही देख के लोग अंदाजा लगाते कि कितना यूज़ किया गया, तो आप स्क्रैच गार्ड लगा दोगे तो उसका डिस्प्ले ज़्यादा टाइम तक प्रोटेक्ट रहेगा और अच्छे टाइम तक चलेगा। और जो कि Smartwatch रहता है, इसे एक्सरसाइज करते हुए या फिर बाहर ट्रैवलिंग वगैरह करते हुए ही पहना जाता है, तो स्क्रैच लगने के बहुत ही ज़्यादा चांस रहते हैं। तो इसके लिए मैं भी आपको सजेस्ट करूंगा, कोई भी आप Smartwatch परचेस करो इसके लिए आप एक स्क्रैच गार्ड जरूर इंस्टॉल कर लीजिए। तो इंस्टॉल करना बहुत ही लोगों को लगता है डिफिकल्ट है, पर बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। ये जैसे कि इसके अंदर मैंने स्क्रैच गार्ड इसके लिए बाय किया हुआ है, इसका डिस्प्ले आपको 1.8 इंच का देखने को मिल जाता है। सो कंप्लीट इंस्टॉलेशन मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये मैंने अमेजोन से परचेस किया नाइनटी नाइन रुपीज में, जो कि दो पैर अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। सेम है स्क्रैच गार्ड कोई वन फिफ्टी टू हंड्रेड का सेल करा, जो बेस्ट सेलर रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। सो आपको दो स्क्रैच गार्ड देखने को मिलेगा और साथ में क्लीन करने के लिए ड्राई और वेट के क्लोथ देखने को मिलेगा। तो क्लीन करने के पहले, जो कि स्क्रैच गार्ड लगाने के पहले आपको कुछ चीजें ध्यान में रखनी पड़ेगी। तो सबसे पहली चीज आती है कि सबसे पहले आप अपना हैंड वगैरह वॉश कर लीजिए। वॉश करने के जो कि डस्ट वगैरह नहीं रहनी चाहिए। विंडो आपको क्लोज कर लेना है, बाद में फिर आपका फैन वगैरह भी बंद कर लेना है। और जहां से भी मतलब अगल बगल कहीं भी डस्ट वगैरह रहे उड़ती रहे तो पांच मिनट के लिए सारी चीजें क्लोज करने के बाद में ही आपको स्क्रैच गार्ड को लगाना स्टार्ट करना है। उसके पहले आपको डिस्प्ले को भी क्लियर करना रहेगा। तो ये सबसे पहले कर लेना। और जैसे कि आपकी वॉच अभी ऑन है तो इसको आपको पावर ऑफ कर लेना, तो जो कि मैंने ऑलरेडी इसे पावर ऑफ कर लिया है। तो पावर ऑफ करना मत भूलिए, सबसे पहले आपको पावर ऑफ पहले ही कर लेना है स्क्रैच गार्ड लगाने के पहले। पावर ऑफ करने के पहले जैसे कि आपको है ना सबसे पहले इसको ओपन करने के पहले आपको मेजर कर लेना है कि कैसे लगेगा, कितना लगेगा। तो ये सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज रहती है। तो आपको साइज देख लेना। तो इधर इसके अंदर दो क्लोथ दिए गए, वेट और ड्राई के, कोई भी दूसरे क्लोथ भी आप यूज कर सकते हो, वो जो कि है ना प्योर कॉटन या फिर सूती के रहे तो ज्यादा बेहतरीन रहेगा। तो सबसे पहला मैं वेट वाला पानी वाला क्लोथ यूज करना पड़ता है, तो इसको मैं फाड़ता हूँ और इससे मैं यूज कर लेता हूँ। इससे जो कि हल्का फुल्का क्लीन कर लेता हूँ। और आपको क्लीन करते टाइम पे एक भी डस्ट ऊपर नहीं रहना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो इसमें हल्का फुल्का वाटर वगैरह है, तो इससे वो आपको एकदम जेंटली क्लीन कर लेना, ज़्यादा प्रेशर भी नहीं लगाना है। और ये ओवरऑल वॉच भी आपको पूरी वाटर प्रूफ ही देखने को मिल जाती है। तो ये हो गया। अब इसके बाद में फिर आपको वेट वाला क्लोथ को यूज़ करना है, सॉरी ड्राई वाले क्लोथ को यूज़ करना है। और जब आप इसे क्लीन करो देख लीजिए एक भी डस्ट आपका ऊपर नहीं रहना चाहिए। बबल्स वगैरह रह जाते तो इसमें कोई भी इशू नहीं है, जो कि बस डस्ट डस्ट के थ्रू बबल्स रह गए तो वो बबल्स को निकालना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा। बाकी हमारा स्क्रीन हीट होता है, हीट होने के कारण ऑटोमेटिकली सारे बबल्स मतलब एयर रहेगा वो ऑटोमेटिकली दो दिन में पूरा क्लियर हो जाता है। तो और आपको ऐसा लगता है डस्ट है तो आप वन साइड में क्लीन कर लीजिए, एक साइड में पूरा का पूरा इसे लेके जाइए, सारा का सारा आपका क्लीन हो जाएगा। तो इधर इन्होंने बताया वो सबसे पहला वन वाला आपको रिमूव करना, बाद में टू वाला रिमूव करना। तो इसको आपको सबसे पहला रिमूव कर लेना है।
तो आपको आराम से जो कि इसे रिमूव कर लेना है और इसे एकदम ध्यान रखिए, जब आप इसे रिमूव करो इधर से आपको जो कि टू नंबर वाला पकड़ लेना है और इसे आपको आराम से पूरा का पूरा रिमूव कर देना। और फिर इसके बाद में जब ये रिमूव करोगे तो आपको इसे कहीं भी लगने नहीं देना। तो अभी मैं फिलहाल इसे आराम से रिमूव कर देता हूँ पूरा का पूरा। ये मैंने रिमूव कर दिया। उसके बाद में फिर आपको है ना इसे उल्टा करना है। उल्टा करने के बाद में आपको अपने वॉच पर लगाना। वॉच पर लगाने के पहले आपको इसको आराम से पकड़ लेना प्रॉपरली। इसके बाद में फिर आपको सबसे पहला कॉर्नर को पकड़ना है, कॉर्नर एकदम प्रॉपरली लगा लेना है। सो आप देख सकते हो मैंने अभी ये लगा दिया स्क्रैच गार्ड। अब मैं आराम से इसे जो कि प्रेस करता हूँ। प्रेस करके जो कि आप देख सकते हो चारों तरफ ऑलमोस्ट थोड़ा हल्का फुल्का उन्नीस बीस हुआ रहेगा, पर उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। मेन हमारा जहाँ डिस्प्ले टच रिस्पॉन्स करता है वो ऑलमोस्ट पूरा का पूरा कवर हो जाना चाहिए। और जैसे कि आप लोग को लगता रहेगा ये बॉर्डर तो थोड़ा ऊपर ऊपर है, पर ऐसा नहीं है। जब मैं ये रिमूव करूंगा टू नंबर वाला आपको एकदम क्लियर एंड कट पता चल जाएगा। अब ये बबल से बबल्स तो आराम से हमारे चले जाते हैं। जब वॉच को यूज करते हीट होती तो ऑटोमेटिकली चल जाते हैं। इसके बाद में आपको कार्ड को यूज करना पड़ेगा। तो कोई भी आपके पास इस तरह का कार्ड रहेगा उस कार्ड को आप यूज कर लीजिए। यूज करने के बाद में जितना हो सके उतना बबल रिमूव कर दीजिए। इसको यूज करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहता है और ईजी रहता है, और इसके कारण हमारे बबल्स वगैरह भी रहते हैं वो भी ईजिली हमारे रिमूव हो जाते हैं। सो, जितना हो सके उतना मैंने कार्ड से इसको जो कि रफ किया। अब मैं जो कि डायरेक्ट सेकंड नंबर वाला भी रिमूव कर देता हूँ। और जब आप सेकंड नंबर वाला रिमूव करो तो आपको ध्यान रखना है कि अंदर जो नीचे वाला प्लास्टिक है वो रिमूव ना हो जाए, तो इसे आप एकदम करीब से देख लीजिए। जैसे कि मैं देख रहा हूँ मेरा नीचे वाला प्लास्टिक अंदर ही है, जो कि मेन हमारे स्क्रैच गार्ड। सो ये देख सकते हो ये हमारा स्क्रैच गार्ड जो कि लग चुका है। अब इसके अंदर थोड़े मोड़े बबल्स है तो ये हम इधर प्रेस करते हैं, फिंगर से भी प्रेस करोगे तो भी हमारे रिमूव हो जाएंगे। और जैसे जैसे आप दो दिन में वॉच को यूज़ करोगे तो वॉच के अंदर से हीट निकलती है, मतलब ये जो डिस्प्ले उसके अंदर से हल्की हल्की हीट रहती है, तो वो सारे एयर जो अंदर के साइड के वो सारे एयर को वो ऑब्जर्व कर देगा, मतलब खत्म कर देगा पूरे के पूरे एयर को, तो जिसके कारण ये भी जो बबल्स दिख रहे हैं ये भी आपके पूरे चले जाएंगे। तो अभी मैं ये वीडियो जाके यहीं स्टॉप करता हूँ और नेक्स्ट दो दिन का वीडियो जो कि अटैच करके आगे का मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो नॉइस पल्स टू Smartwatch पे स्क्रैच गार्ड को लगाए हुए एक दिन हो गया, तो मैंने सोचा एक दिन में वीडियो बना दूं। तो ऑलमोस्ट सारे के सारे बबल्स रिमूव हो चुके हैं, एक बस स्मॉल छोटा सा बबल्स है ये भी ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा जैसे जैसे हमारी हल्की फुल्की वॉच हीट होते रहेगी। सो आपको अंदाजा हो गया रहेगा किस तरह आपको स्क्रैच गार्ड को लगाना है। कंप्लीट इंस्टॉलेशन का demo मैंने आपको बता दिया है। कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये स्क्रैच गार्ड मैंने परचेस किया था ऑनलाइन से 99 में दो पैर आए हुए थे। अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम है स्क्रीन गार्ड कोई 150 200 का सेल कर रहा है, जो बेस्ट सेलर रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.